सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम NCERT mathematics class ninth की बात करें तो आज हम लोग स्टडी करने वाले Exercise 9.3 का। और बेसिकली 9.3 में बात करते हैं तो इसमें टोटल 16 क्वेश्चन पुटअप होने वाले हैं। जी हाँ, टोटल प्रश्नों की संख्या 16 है। कोई नहीं, सारी क्वेश्चन का easily step by step study करेंगे। सो वीडियो में अंत तक हमारे साथ में बने रहिए। फर्स्ट टाइम है तो प्लीज़ हमारे चैनल pcm knowledge को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो आज हम लोग स्टडी करने वाले हैं Chapter नंबर 9 का, 9 Exercise 9.3 और 9.3 को हम कंप्लीट solution करेंगे। लेकिन उससे पहले क्या होता है कि ना कि बुक का जो भी, भी प्रिंसिपल होता है, कुछ थ्योरी होता है कि कौन-कौन से रूल पुटअप होने वाले हैं, कौन-कौन से थ्योरम पुटअप होने वाले हैं, तो फर्स्ट ऑफ ऑल उसका स्टडी कर लेते हैं। क्योंकि जैसे हम इन सारी चीज़ों का स्टडी कर लेंगे ना तो then चीज़ें हमारे लिए बहुत ही क्या हो जाएंगी, आसान हो जाएंगी। और जैसा कि इसमें टोटल 16 क्वेश्चन पुटअप होने वाले हैं तो वीडियो तो काफ़ी ही ज़्यादा लंबा होने वाला है। सो वीडियो में अंत तक हमारे साथ में बने रहिए। फर्स्ट टाइम है तो प्लीज़ हमारे चैनल pcm knowledge को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको class 9 to 12 physics, chemistry and mathematics की videos मिलती रहेंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखेंगे ये जो चैप्टर स्टार्ट हो रहा है अध्याय नंबर 9, और बेसिकली आज हम लोग स्टडी करने वाले हैं प्रशनावली 9.3 का। और जो चैप्टर का नाम है वो है समांतर चतुर्भुजों और त्रिभुजों के क्षेत्रफल, जिसको इंग्लिश में कहते हैं area of parallelograms and triangles. तो कोई नहीं, फर्स्ट ऑफ ऑल इस एक्सरसाइज का टोटल क्वेश्चन सबसे पहले देख लेते हैं। तो देखेंगे ये रहा क्वेश्चन नंबर 1, और ऐसे देखेंगे क्वेश्चन नंबर 2, ये है क्वेश्चन नंबर 3, एंड आगे बढ़ते हैं तो ये है क्वेश्चन नंबर 4, ये है क्वेश्चन नंबर 5। और क्वेश्चन नंबर 5 में बात करते हैं तो इसमें टोटल 3 ऑप्शन पुटअप होने वाले हैं। कोई नहीं, सारी क्वेश्चन का या फिर उसके अंतर्गत जितने भी ऑप्शन पुटअप होंगे ना उन सबका हम लोग स्टडी करेंगे। ओके, then आगे बढ़ेंगे तो ये पुटअप होता है क्वेश्चन नंबर 6, जो कि काफ़ी लेंथी है, काफ़ी बड़ा है। एंड ये है क्वेश्चन नंबर 7, ये क्वेश्चन नंबर 8, और इससे आगे बढ़ेंगे तो ये है क्वेश्चन नंबर 9, ये है question number 10, question number 11। And question number 11 में बेसिकली बात करते हैं तो इसमें देखेंगे टोटल 2 ऑप्शन पुटअप हो रहा है। कोई नहीं, सारे क्वेश्चन का स्टडी हम लोग करने वाले हैं। Then आगे बढ़ेंगे, ये क्वेश्चन नंबर 12 जो कि काफ़ी लेंदी है, और ऐसे ही question number 13, question number 14, question number 15 and एक लास्ट क्वेश्चन पुटअप होता है क्वेश्चन नंबर 16, मतलब ये लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16। ओके, तो क्वेश्चन को नॉर्मली तो मैंने देख लिया ना कि कितने क्वेश्चन पुटअप होने वाले हैं और किस प्रकार से पुटअप होने वाले हैं। अब आइए हम लोग स्टडी करते हैं कि इस चैप्टर से रिलेटेड क्या-क्या चीज़ें हम लोग को पढ़ना है। जी हाँ, तो उसको समझने के लिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखेंगे एक हेडिंग पुटअप होता है कि एक ही आधार और एक ही समांतर रेखाओं के बीच स्थित त्रिभुज। ओके, अब दोनों का बेस क्या है, आधार है, जो, जो दोनों का बेस है या फिर आधार है वो सेम है और समांतर रेखाओं के बीच में स्थित कोई ट्रायंगल है। तो देखेंगे दोनों का बेस यहाँ पे क्या है, बीसी है। ओके, और दो समांतर रेखाओं के बीच में स्थित है, बीसी और एपी के मध्य में स्थित है कोई ट्रायंगल यहाँ पे। ओके, तो इस चीज़ का हम लोग स्टडी करने वाले हैं।
तो बेसिकली आगे बढ़ेंगे तो इसमें भी देखेंगे कि कोई दो पैरेलल लाइन है, ए बी सी है और क्या है, ए आर है, लेकिन देखेंगे दोनों का बेस क्या है, सेम है, वो क्या है, बी सी है। ओके, और इसके बीच में कोई ट्रायंगल बना हुआ है। ओके, देन आगे बढ़ेंगे तो ऐसे ही देखेंगे प्रमेय 9.2। तो बेसिकली 9.2 क्या कह रहा है, इसी का यूज होने वाला है इस चैप्टर में। एंड इसमें कह रहा है कि एक ही आधार या बराबर आधारों और एक ही समांतर रेखाओं के बीच स्थित त्रिभुज क्षेत्रफल में बराबर होते हैं। ओके, मतलब इनके बीच में जो, जो भी, भी ट्रायंगल होंगे दोनों का बेस सेम है। ओके, और दो पैरेलल लाइन के बीच में यहाँ पे ट्रायंगल स्थित है, जैसे इसको मानते हैं वन, इसको मानते हैं टू, तो इनका जो एरिया होगा वो आपस में क्या होगा, इक्वल होगा। यही बेसिकली बताता प्रमेय 9.2। ओके, तो देन चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये है प्रमेय 9.3 और इसमें क्या कह रहा है, कह रहा है कि एक ही आधार या बराबर आधारों वाले बराबर क्षेत्रफलों वाले त्रिभुज एक ही समांतर रेखाओं के बीच में स्थित होते हैं। तो जस्ट ए प्रमेय 9.2 का अपोजिट है 9.3, तो दोनों एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। तो यदि आप 9.2 का कंसेप्ट जानते हैं तो 9.3 का भी कंसेप्ट समझने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। ओके, देन अभी हम लोग एग्जाम्पल नंबर थ्री का स्टडी कर लेते हैं। And example number three saying that कह रहे कि दर्शाइए कि त्रिभुज की एक माध्यिका उसे बराबर क्षेत्रफलों वाले त्रिभुजों में विभाजित करती है। माध्यिका क्या होती है कि इमेजिन करो कि एक कोई त्रिभुज है और इसका कोई मिडिल पॉइंट से हम इसको मिला देते हैं तो ये इसकी क्या होती है, मध्यिका होती है। ओके, तो कह रहा कि मान लीजिए कि ए बी सी एक त्रिभुज है, मतलब ए कोई एक ट्रायंगल है, त्रिभुज है, और ए डी उसकी एक क्या है, माध्यिका है, क्योंकि इसके मिडिल पॉइंट से मिलाया गया है। कह रहा कि देखिए आकृति 9.21 जो कि इस डायग्राम को बिलोंग करता है, इसमें कह रहा कि आप दर्शाना चाहते हैं कि area of A B D, ये जो ए बी और डी का जो एरिया होगा वो होगा ए सी डी के इक्वल, ए सी डी मतलब ए कंप्लीट और ए कंप्लीट, ये दोनों आपस में क्या होगा, इक्वल होगा, यही हमको दर्शाना है। ओके, चूँकि त्रिभुज के क्षेत्रफल में शीर्षलंब संबद्ध होता है, इसलिए आइए अब ए एन लंब बी सी खींच देते हैं। तो यहाँ पे ए जो एंगल होगा वो कितना हो जाएगा, 90 डिग्री, और ऐसे ही इधर का भी जो एंगल होगा वो कितना हो जाएगा, 90 डिग्री हो जाएगा। देन हम लिखेंगे area of A B D, तो त्रिभुज के क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, एक बटे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई, ऊंचाई मतलब शीर्ष लंब ही होता है। देन यहाँ पे मान रखते हैं तो एक बटे दो गुणे आधार इसका क्या है, बी डी, एंड इसकी ऊंचाई क्या है, ए एन है। ओके, देन ये हो जाएगा एक बटे दो गुणे, अब बी डी की जगह पे हम सी डी लिख सकते हैं क्योंकि ये दोनों माध्यिका है ना डी, इस बी सी की माध्यिका क्या है, पॉइंट डी है, मिडिल पॉइंट है, इसलिए ये दोनों आपस में क्या होगा, इक्वल होगा। तो इसलिए हम यहाँ पे सी डी रख लेंगे गुणे ए एन, देन एक बटे दो गुणे आधार गुणे शीर्षलंब मतलब ए सी डी का यहाँ इसमें रखा गया है। ओके, यही चीज़ हमको दर्शाना था, तो ऐसे में आप समझ सकते हैं इसको। देन आगे बढ़ेंगे तो ये है example number four four and example number four में बेसिकली क्या कह रहा है, कह रहा है कि आकृति 9.22 में बेसिकली इस डायग्राम को बिलोंग कर रहा है। कह रहा है कि ए बी सी डी एक चतुर्भुज है। बेसिकली देखेंगे ए बी सी और डी ये क्या है, चतुर्भुज है। चतुर्भुज क्या होता है, जिसमें चार साइड होते हैं, चार भुजा होता है, वही क्या कहलाता है, चतुर्भुज कहलाता है। कह रहा है कि इस प्रकार है कि बी ई बढ़ाई गई डी डी सी को ई पे कट कर रहा है, ओके, एंड पर मिलती है। दर्शाइए कि त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल चतुर्भुज ए बी सी डी क्षेत्रफल के बराबर है। ओके, मतलब A D E, A D E मतलब ए जो कंप्लीट ट्रायंगल है यहाँ से लेकर यहाँ तक, इसका क्षेत्रफल हमको दर्शाना है ए बी सी डी के क्षेत्रफल के बराबर है, इक्वल है। देन यहाँ पर लिखेंगे आकृति को ध्यानपूर्वक हम देखते हैं, इसको बढ़िया से ऑब्जर्व कर लेते हैं। ओके, क्योंकि एक समांतर चतुर्भुज दिया गया ए बी सी और डी, then A C D को आगे बढ़ाया गया है और यहाँ से इसके पैरेलल एक लाइन खींचा गया है, इसके पैरेलल तो ये आकर यहाँ पे मिल गया है। ओके, तो यहाँ पे लिखेंगे कि ट्रायंगल बी ए सी और ई ए सी एक ही आधार मतलब ए सी और एक ही समांतर रेखाओं मतलब ए सी और बी ई के मध्य स्थित है। ओके, देन अतः area of triangle B A C equal to E A C होगा, क्योंकि बेसिकली हमने इस चीज़ को पढ़ा किसमें, प्रमेय 9.2 में। तो यहाँ पे हम रीजन देखेंगे प्रमेय 9.2 द्वारा। देन इसलिए area of B A C plus area of A D C, तो यहाँ पे देखेंगे बी ए सी और ए डी सी की बात करते हैं दोनों को, आ, तो यहाँ पे लिखेंगे A B A C equal to हो जाएगा ए ए सी, और ये जो बी ए सी होगा वो बराबर होगा B A C plus A D C, और ई ए सी जो होगा वो E A C plus area of A D C ये होगा। ओके, क्योंकि एक ही क्षेत्रफल कह रहा कि एक ही क्षेत्रफल दोनों पक्षों में जोड़ने पे दोनों पक्षों में हम ए डी सी क्या करते हैं, ऐड ऑन कर देते हैं। देन आपके पास में जब बी ए सी में हम ऐड करेंगे ए डी सी, ए है बी ए सी और इसमें ए डी सी, ए दोनों को ऐड ऑन करेंगे तो ये चतुर्भुज एक बनेगा कि नहीं बनेगा, बिल्कुल बनेगा। और ऐसे ही ई ए सी में हम ऐड कर ई ए सी में हम ऐड कर रहे हैं ए डी सी, तो ये भी क्या बनेगा, एक चतुर्भुज बनेगा। ओके, तो देन ऐसे आप यहाँ पे दर्शा सकते हैं कि ये जो समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी होगा वो इक्वल होगा किसके, ए डी ई के। बेसिकली यही चीज़ हमको प्रूव करना था किसमें, एग्जाम्पल नंबर फोर में। और आई थिंक जरूर आपने समझ लिया कि एग्जाम्पल नंबर फोर का solution कैसे किया गया है। देन चलिए आगे बढ़ते हैं एक्सरसाइज के सवालों की तरफ। तो ये पुटअप होता है क्वेश्चन नंबर वन, और ऐसे ही टोटल प्रश्नों की संख्या इसमें सोलह है। तो वीडियो तो काफ़ी लेंदी होने वाला है ना, तो फिलहाल आपका काम बनता है कि आपके पास में कॉपी और पेन होना चाहिए, क्योंकि बीच बीच में जहाँ भी आपको डाउट लगेगा ना तो आप उसको अच्छी तरीके से नोट डाउन कर लेना। Okay, then question number one is saying that, कह रहा कि त्रिभुज ए बी सी की एक माध्यिका ए डी पर स्थित कोई बिंदु ई है। ओके, कोई बिंदु ई है, कह रहा कि दर्शाइए कि एरिया ऑफ ए आर मतलब होता है एरिया, एरिया में होता है क्षेत्रफल, area of A B E ए बी ई मतलब इस ट्रायंगल की बात हो रहा है, वो इक्वल है इक्वल है एरिया ऑफ ए सी ई के, ए सी ई मतलब इस टू के इक्वल दर्शाना है। तो आइए सबसे पहले लिखेंगे, दिया है कि त्रिभुज ए बी सी की एक माध्यिका ए डी है। माध्यिका मतलब होता है जो इस बेस के मिडिल पॉइंट से मिलती है, तो ये जो डी होगा इसकी क्या होगा, माध्यिका होगा। तो कोई बिंदु ई है एंड uh, हमको प्रूव करना कि area of triangle A B E O A C E के इक्वल है, मतलब ट्रायंगल वन इक्वल होगा ट्रायंगल टू के। देन हम रचना करेंगे बी तथा ई सी को मिला देते हैं, ये जो बी है और ई और सी को, ये दोनों को हम मिला देते हैं। तो जैसे हमने मिलाया तो यहाँ पे प्रमाण लिखेंगे ट्रायंगल ए बी सी लेकर चलना है, तो इसमें लिखेंगे कि ए डी ए बी सी की एक माध्यिका है, इसलिए area of triangle A B D, A B D मतलब बेसिकली इस वाले की पूरे की बात हो रही है, वो इक्वल होगा ए सी डी के, मतलब इधर वाले के पूरे इक्वल होगा। ओके, क्योंकि इस चीज़ को ऑलरेडी हमने प्रूव कर चुका है। तो अब लिखेंगे क्योंकि त्रिभुज की माध्यिका उसे दो बराबर क्षेत्रफल वाले त्रिभुजों में बांटता है, आप ऐसा रीजन दे सकते हैं, लैंग्वेज दे सकते हैं। अब ट्रायंगल बी ई सी की बात करते हैं, ए है बी ई और सी, तो इसमें कह रहा है कि ई डी, ये जो ई डी है वो भी इसकी क्या एक माध्यिका है, इसलिए ये दोनों ट्रायंगल मतलब इसको थ्री माना इसको फोर माना, तो ये भी आपस में क्या होगा, इक्वल होगा। तो इसको हम मान लेते हैं इक्वेशन नंबर सेकेंड। कह रहा है कि समीकरण एक में से दो घटाने पे तो ए रहा समीकरण नंबर वन और ए है टू, तो दोनों को ए बताओ जब कंप्लीट ए ट्रायंगल में से यदि हम इसको घटा देंगे तो ए मिल जाएगा, और इस पूरे में से यदि हम फोर वाले को घटा देंगे तो टू मिल जाएगा। तो देन यही चीज़ यहाँ पे लैंग्वेज लिखा गया है कि area of triangle A B D minus area of triangle B E D equal to area of triangle A C D minus area of triangle E C D, और ऐसे में ए आपके पास में मिल जाएगा area of triangle one equal to area of triangle two. तो बेसिकली आप यहाँ पे वन और टू भी कर सकते हैं। तो ये बहुत ही आसान था इसको प्रूव करना, और आई थिंक ज़रूर आपने समझ लिया होगा कि क्वेश्चन नंबर वन का solution किस बेस पे किया गया है। तो यदि आप इसको नोट डाउन करना चाहते हैं तो नोट डाउन कर लीजिए। मैं आगे बढ़ता हूँ क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। ओके, तो ए पुटअप होता है question number two, and question number two is saying that, कह रहा है कि त्रिभुज ए बी सी में ई ए डी की मध्य बिंदु है और दर्शाइए कि area of triangle B E D half area of triangle A B C होगा। ये जो बी ई डी है, बी ई डी मतलब बेसिकली इसको वन माना है, तो ये पूरे की ये जो पूरा ट्रायंगल है यदि हम इसको टू माना है तो ये आपको प्रूव करना है कि area of triangle one equal to हो जाएगा one by four area of triangle two. ये चीज़ हमको प्रूव करना है। ओके, तो देन आइए सबसे पहले लैंग्वेज लिखेंगे कि दिया है कि त्रिभुज ए बी सी में ई ए डी की मध्य बिंदु है, ये जो ई है वो ए डी की मध्य बिंदु है, एंड हमको प्रूव करना है कि area of triangle B E D equal to half area of triangle A B C, इस पूरे त्रिभुज का कितना है, एक चौथाई है। ओके, देन रचना करेंगे, बी तथा सी को हमने मिला देता है, बी तथा सी को हमने मिला दिया, तो ऐसे में यहाँ पे भी एक ट्रायंगल बन गया। ओके, देन अब प्रमाण लिखेंगे, त्रिभुज ए बी सी में लिखेंगे ए डी, त्रिभुज ए बी सी की एक माध्यिका है, इसलिए area of triangle A B D equal to half half area of triangle A B C होगा, क्योंकि यदि ये ए डी इसकी माध्यिका है, ओके, तो ये जो ट्रायंगल कंप्लीट ट्रायंगल होगा ये दोनों आपस में इक्वल होगा।
तो इसलिए ये जो होगा बस इतने की बात करें तो ये पूरे के कितना होगा, आधा होगा। तो इसको हमने मान लिया इक्वेशन नंबर वन, क्योंकि त्रिभुज की माध्यिका उसे दो बराबर क्षेत्रफल वाले त्रिभुजों में बांटता है, डिवाइड करता है। देन अब बिंदु ई तथा त्रिभुज ए बी डी की भुजा ए डी का मध्य बिंदु है। ओके, तो ये दिया हुआ है, इसलिए बी ई त्रिभुज ए बी डी की एक माध्यिका है। ओके, बेसिकली बी ई की बात हो रही है, तो इसलिए area of triangle B E D equal to हो जाएगा, B E D equal to हो जाएगा half area of triangle A B D, A B D का क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा, क्योंकि ई जो है ए ए डी का मध्य बिंदु है। तो इसको हमने ऐसे आप कुछ भी लैंग्वेज दे सकते हैं, या फिर area of triangle B E D equal to half into half into area of triangle A B C, क्योंकि बेसिकली जब ए इसका आधा है तो इसका एक चौथाई होगा कि नहीं होगा, ए बी सी का होगा। तो इसलिए लिखेंगे area of triangle B E D equal to हो जाएगा half half area of A B C, और ऐसे में आप इसको प्रूव कर सकते हैं। तो आई थिंक जरूर आपने समझ लिया कि क्वेश्चन नंबर टू का solution कैसे किया गया है। यदि क्वेश्चन नंबर वन और टू से रिलेटेड कोई भी जानकारी छूट जाती है, आपको नहीं समझ में आता, तो वीडियो को आप अगेन दे सकते हैं, अथवा आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे कि आपको क्या क्या चीज़ें समझने में दिक्कत हो रही है। ओके, देन मैं आगे बढ़ता हूँ क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। तो ये पुटअप होता है क्वेश्चन नंबर थ्री, जिसमें कह रहा है कि दर्शाइए कि समांतर चतुर्भुज के दोनों विकर्ण उसे बराबर क्षेत्रफलों वाले चार चतुर्भुजों में बांटते हैं। अब पैरेललोग्राम, ये कोई पैरेललोग्राम है ऐसे लिखा जाता है, जिसका नाम है ए बी सी डी। अब इसके दो विकर्ण है, एक विकर्ण है ए सी और दूसरा विकर्ण है बी डी। दोनों को हमने मिला दिया, तो आपको बताना कि ये इसको चार इक्वल ट्रायंगल में क्या कर रहा है, डिवाइड कर रहा है। ओके, तो सबसे पहले लिखेंगे दिया है कि ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है, इस पैरेललोग्राम है, जिसके दो विकर्ण ए सी तथा बी डी है, जो एक दूसरे को पॉइंट ओ पे कट कर रहे हैं। अब हमको प्रूव करना है कि area of A O B equal to area of B O C equal to area of C O D equal to area of A O D. मतलब इमेजिन करो कि यदि हम इसको ए ओ बी इसको वन मानते हैं, इसको टू मानते हैं, इसको थ्री मानते हैं, इसको फोर मानते हैं, तो आपको दर्शाना है कि ए इसके बराबर होगा, ए इसके बराबर होगा, ए इसके बराबर होगा, मतलब चारों आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो देन अब प्रमाण लिखेंगे, त्रिभुज ए बी सी की भुजा ए सी का मध्य बिंदु ओ है, इसलिए ओ बी एक माध्यिका है। ये जो ओ बी होगा इस त्रिभुज का क्या होगा, एक माध्यिका होगा। देन आगे हम लिखेंगे अतः area of triangle A O B equal to area of triangle B O C होगा, क्योंकि माध्यिका है तो ये दोनों आपस में इक्वल होगा कि नहीं हो जाएगा, हो जाएगा। तो ट्रायंगल वन बराबर ट्रायंगल टू, इसको हमने मान लिया क्वेश्चन नंबर वन, क्योंकि त्रिभुज की माध्यिका उसे दो बराबर क्षेत्रफलों वाले त्रिभुजों में डिवाइड करता है। इसी प्रकार यदि त्रिभुज ए सी डी की भुजा ए सी का मध्य बिंदु ओ है, तो इसलिए ओ डी जो होगा, ये जो बेसिकली ओ डी होगा, इस पूरे त्रिभुज का क्या होगा, माध्यिका होगा। तो जब माध्यिका होगा तो इसको मान लेते थ्री, इसको मान लेते फोर, तो इसको भी दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है यदि ओ डी इसका मध्य बिंदु है इस त्रिभुज का, तो तो इसलिए लिखेंगे अतः area of triangle A O D बराबर सी ओ डी, ये जो ए ए ओ डी होगा ओ सी ओ डी के इक्वल होगा। इसको हमने मान लिया इक्वेशन नंबर सेकेंड। ओके, ये छोड़ रहा है।
तो इसको हमने मान लिया इक्वेशन नंबर सेकेंड। अब कह रहा कि अब ट्रायंगल बी सी डी लेकर चलते हैं, तो ए है बी सी और डी, इस वाले की बेसिकली बात हो रही है। तो इसमें भी देखा जाए, कह रहा कि बी डी जो है वो मध्य बिंदु, बी डी की मध्य बिंदु ओ है और ओ सी एक क्या है, मध्यिका है, इसलिए area of triangle B O C equal to होगा सी ओ डी के, मतलब बी ओ सी मतलब ए इसके इक्वल हो जाएगा। तो बेसिकली इसको हमने मान लिया equation number third. Then from equation first second and third से हम पाते हैं कि area of triangle A O B equal to हो जाएगा area of triangle B O C equal to area of triangle C O D equal to area of triangle A O D, और ऐसे में आप इसको प्रूव कर सकते हैं। तो I think जरूर आपने समझ लिया होगा कि क्वेश्चन नंबर फोर का solution कैसे किया गया है। तो बहुत ही आसान था, बहुत ही सिंपल था, इसमें कोई भी डाउट नहीं रहना चाहिए आपको। Then चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question, question number four put up होता है A and question is saying that, कह रहा कि ए बी सी और ए बी डी एक ही आधार ए बी पर बने दो त्रिभुज है। यदि रेखाखंड सी डी रेखाखंड ए बी से बिंदु ओ पर समद्विभाजित होता है तो दर्शाइए कि area of triangle A B C equal to area of triangle A B D होगा। ओके, तो बेसिकली देखेंगे ए क्वेश्चन नंबर फोर है और इसका डायग्राम यहाँ पे है। कह रहा है कि ए बी सी और ए बी डी एक ही आधार ए बी पर बने, दोनों का आधार क्या है, ए बी सी और ए बी डी, इन दोनों का बेस क्या है, सेम है, ओ बेस क्या है, ए बी है, दोनों का दो त्रिभुज है। यदि रेखाखंड सी डी ए बी से बिंदु ओ पर, ये जो सी डी है वो ए बी से बिंदु ओ पर समद्विभाजित होता है तो हमको दर्शाना कि ए बी सी, ये जो ए बी और सी होगा वो इक्वल होगा ए बी डी के, ए बी डी के। इमेजिन करो कि ये जो कंप्लीट ट्रायंगल है इसको माने वन और ए है टू, कंप्लीट पूरे की हम बात कर रहे हैं, तो इन दोनों की एरिया आपस में इक्वल आपको दर्शाना है। तो सबसे पहले लिखेंगे कि ए बी सी और ए बी डी एक ही आधार ए बी पर बने दो त्रिभुज हैं और रेखाखंड सी डी रेखाखंड ए बी से बिंदु ओ पर समद्विभाजित होता है, तो हमको प्रूव करना है कि area of A B C equal to area of A B D होगा। ओके, then हम प्रमाण लिखेंगे कि डी डी ए सी डी, मतलब ये बेसिकली बात हो रही है एक चतुर्भुज की भुजा सी डी ए बी को समद्विभाजित करता है, ये जो सी डी है वो ए बी को समद्विभाजित करता है जिसका मध्य बिंदु क्या है, ओ है। तो अतः ए ओ त्रिभुज की एक माध्यिका हुई कि नहीं हुई, बिल्कुल भी हुई। ये जो ए ओ है इस त्रिभुज की क्या हुई, एक माध्यिका हुई। ओके, इसलिए area of triangle A O C बराबर ए ओ डी हो जाएगा, मतलब इसको माने थ्री और इसको माने फोर, तो ये थ्री इक्वल टू फोर हो जाएगा। इसको मानते हैं इक्वेशन नंबर वन, क्योंकि ये तो रीजन होता है ना कि त्रिभुज की माध्यिका उसे दो बराबर क्षेत्रफल वाले त्रिभुजों में बांटता है। इसी प्रकार डी बी सी डी में ओ बी एक माध्यिका है, ये जो ओ बी होगा ओ बी एक क्या होगा, माध्यिका होगा, तो इसलिए ये जो वन होगा और टू के इक्वल होगा, तो इसी को हम लिख सकते हैं area of triangle B O C equal to area of triangle B O D, इसको मान लेते हैं equation number second. Then equation one तथा टू को ऐड ऑन कर देते हैं, एल एच एस को एल एच एस में, आर एच एस को आर एच एस में। Then आपके पास में आएगा area of triangle A O C plus area of triangle B O C equal to area of triangle A O D plus area of triangle B O D.
और A O C plus B O C को जब ऐड करेंगे तो ये कंप्लीट मिल जाएगा आपके पास में ए सी बी, तो ये हो जाएगा area of triangle A C B equal to, और इसको इसको ऐड ऑन करेंगे तो आपके पास में मिल जाएगा area of triangle A B D. Then यहाँ पे एल एच एस इक्वल हो गया किसके, आर एच एस के, और यही चीज़ हमको प्रूव करना था। तो I think जरूर आपने सोच, आ, आ, समझ में आ गया होगा आपको कि क्वेश्चन नंबर फोर का solution कैसे किया गया है। Then चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ। तो ए पुटअप होता है question number fifth and question number fifth is saying that, कह रहा है कि डी ई एफ और एफ क्रमशः त्रिभुज ए बी सी की भुजाओं बी सी, सी ए और ए बी के मध्य बिंदु हैं। तो दर्शाइए कि पहला में बी डी ई एफ एक समांतर चतुर्भुज है, सेकंड में कह रहा है कि area of D E F equal to half area of A B C है, एंड थर्ड में कह रहा है कि area of B D E F equal to half area of A B C है। तो बेसिकली देखेंगे इसमें तीन ऑप्शन पुटअप होता है। तो first of all option number one को लेकर चलते हैं, जिसमें कह रहा है कि एरिया कि बी बी डी ई एफ एक समांतर चतुर्भुज है, बी डी ई और एफ ओके एक समांतर चतुर्भुज है। मतलब बेसिकली इस वाले डायग्राम की बात हो रही है। तो सबसे पहले हम इसको पैरेललोग्राम दिखलाते हैं, समांतर चतुर्भुज दिखलाते हैं। तो सबसे पहले लिखेंगे दिया है कि डी ई और एफ क्रमशः त्रिभुज ए बी सी की भुजा बी सी, सी ए और ए बी के मध्य बिंदु हैं। Then आगे हम लिखेंगे, हमको प्रूव्ड करना है फर्स्ट में, तो उसका प्रमाण देते हैं, कह रहा है कि त्रिभुज ए बी सी में एफ तथा ई भुजा ए बी तथा ए सी के मध्य बिंदु हैं। यदि बेसिकली हम ए बी सी में बात करते हैं तो एफ तथा ई है वो भुजा ए बी तथा ए सी के मध्य बिंदु हैं। ओके, तो अतः मध्य बिंदु के प्रमेय से हम जानते हैं कि ई एफ पैरेलल होगा बी सी के, ये जो ई एफ होगा पैरेलल होगा किसके, बी सी के। Then F E equal to या फिर E F equal to half into B C हो जाएगा, क्योंकि मध्य बिंदु तो आधा होगा ना उसका, तो ऐसे हो जाएगा। या फिर एफ ई पैरेलल बी सी के, then F E equal to हो जाएगा बी डी, क्योंकि ये जो एफ ई है वो बी डी के इक्वल होगा। क्यों? क्योंकि भाई इसका मध्य बिंदु है, इस भुजा का मध्य बिंदु है। ओके, तो इसलिए बी डी हो जाएगा। चूंकि कह रहा है कि डी बी सी का मध्य बिंदु है, इसलिए अतः यहाँ पे हमने दर्शा दिया ना कि ये दोनों साइड आपस में इक्वल है, तो ये भी इक्वल होगा और पैरेलल भी है, तो ये समांतर चतुर्भुज हुआ कि नहीं हुआ, हो गया। तो इसलिए लिखेंगे बी डी ई एफ एक समांतर चतुर्भुज है, ये प्रूव्ड हो गया option number first. Then second की बात करते हैं, लेकिन यहाँ पे रीजन भी आप कुछ लिख सकते हैं इस प्रकार से कि यदि किसी चतुर्भुज के सम्मुख भुजाओं का एक युग्म बराबर और समानांतर हो तो वह समांतर चतुर्भुज होता है। और बेसिकली ऑप्शन नंबर सेकंड की बात करते हैं तो इसमें कह रहा है कि डी एफ समांतर चतुर्भुज बी डी ई एफ का एक विकर्ण है। ओके, ये जो डी एफ है वो बेसिकली बात करते हैं डी एफ का, वो समांतर चतुर्भुज का एक विकर्ण होगा कि नहीं होगा, होगा, क्योंकि ये समांतर चतुर्भुज है, यदि एक तो इसका एक विकर्ण होगा कि नहीं होगा, बिल्कुल होगा। तो इसलिए area of B D F equal to हो जाएगा area of D E F, इसको मान लेंगे इक्वेशन नंबर वन। Then आगे बढ़ेंगे तो आपके पास में कुछ इस प्रकार से मिलेगा। इसी प्रकार यदि डी सी ई एफ भी एक समांतर चतुर्भुज है, D C E F basically इस वाले डायग्राम की बात कर रहे हैं, तो ये भी एक क्या है, समांतर चतुर्भुज है। तो इसलिए हम लिखेंगे कि तो area of triangle A E F equal to हो जाएगा area of triangle D E F, इसको हमने मान लेंगे equation number third. Then from equation first second and third लेकर चलते हैं तो आपके पास में मिलेगा कि area of A E F equal to area of B E F equal to area of D E F equal to area of C E D, और इसको हम मान लेते हैं इक्वेशन नंबर सेवन, मतलब सिक्स मान लेते हैं। ओके, देन ऐसे ही आगे चलेंगे तो इन सबको हम लिख सकते हैं कि area of D E F plus area of D E F plus area of D E F plus area of D E F बराबर ए बी सी, क्योंकि ये सब तो आपस में इक्वल है। यहाँ पे हमने दिखला दिया कि सब आपस में इक्वल है, तो ए डी सबके जगह पे हम क्या रख देते हैं, D E F D E F D E F D E F, सबके जगह पे हमने रख दिया। तो अब फोर टाइम्स डी ई एफ को ऐड ऑन करेंगे तो फोर डी ई एफ मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो ये हो गया four area of D E F equal to area of A B C. और ऐसे में हम कह सकते हैं कि जब D E F equal to करेंगे तो हो जाएगा one by four area of A B C. अब इस चीज़ को कैसे प्रूव किया गया मैं मैं आपको समझा देता हूँ। इमेजिन करो कि यहाँ पे आ, सिर्फ है एक्स और इधर आपका है, या फिर यहाँ पे समझ लो यहाँ पे नाइन है और इधर है टू एक्स। जब एक्स इक्वल टू करेंगे तो नाइन बाई टू होता कि नहीं होता, होता है। तो ऐसे ही जब a four into area of D E F है तो जब D E F equal to करेंगे तो ये हो जाएगा one by four area of A B C, और ऐसे में आप इसको प्रूव कर सकते हैं। तो आई थिंक जरूर आपने समझ लिया होगा कि इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन कैसे किया गया है। देन चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे हम लोग को इसी में प्रूव करना, अभी ऑप्शन नंबर थर्ड की बात करते हैं। तो चलिए इसमें मान रखते हैं, तो ये हो जाएगा area of B D F plus area of D E F plus area of E E F plus area of C E D equal to area of A B C. Then यहाँ पे हम मान रखते हैं कि B D F D E F B D F D E F, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ बेसिकली दो मान चेंज कर रहे हैं। ओके, बी डी एफ के जगह पे यहाँ ए ई एफ को बी डी एफ बना रहे हैं और डी ई एफ यहाँ पे है और सी ई डी के जगह पे डी ई एफ लिख रहा है। तो बेसिकली अब दोनों को ऐड ऐड ऑन करेंगे तो हो जाएगा two into B D E F और ए इक्वल टू हो जाएगा area of A B C. Then यहाँ पे जब area of B D E F निकालेंगे तो हो जाएगा half of area of A B C, और ऐसे में आप इसको प्रूव कर सकते हैं। तो आई थिंक जरूर आपने समझ लिया कि इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन कैसे किया गया है। देन चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ओके, तो ए पुटअप होता है question number six and question number six is saying that करा कि चतुर्भुज ए बी सी डी के विकर्ण ए सी और बी डी परस्पर बिंदु ओ पर इस प्रकार से प्रतिच्छेद करते हैं कि O B equal to O D है। ये जो ओ बी है वो इक्वल टू किसके, ओ डी के। देन कह रहा कि यदि A B equal to C D है तो दर्शाइए कि पहले में हमको दर्शाना क्या दर्शाना है कि area of D O C equal to area of A O B. D O C मतलब इसको मान लो वन इक्वल टू होगा ए ओ बी के, मतलब ए ओ बी मतलब इसको मान लो टू। ठीक है, और सेकंड में हमको दर्शाना है कि area of D C B, ये जो डी सी बी है, डी सी बी मतलब एक कंप्लीट वो होगा एरिया ऑफ ए बी सी के, मतलब ए बी सी के। ओके, एंड थर्ड में हमको प्रूव करना है कि डी ए यदि पैरेलल है, डी ए पैरेलल है सी बी के अथवा ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है। तो बेसिकली यही बात हुई ना, जब पैरेलल होता तो समांतर चतुर्भुज होता ही होता है। तो आइए क्वेश्चन नंबर सिक्स का सॉल्यूशन करते हैं।
तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे लिखेंगे कि हमको प्रूव करना तीन चीज़ें। तो फर्स्ट ऑफ ऑल लेकर चलता है ट्रायंगल डी ओ सी तथा ए ओ बी लेकर चलते हैं, मतलब ए है वन और ए ओ बी, ए ओ बी मतलब इसको टू, ये दोनों लेकर चलते हैं। तो इसमें दिया हुआ कि C D equal to A B, ये जो सी डी है वो इक्वल टू है किसके, ए बी के, तो दिया हुआ क्वेश्चन में, और O D equal to O B, A B तो दिया हुआ है क्योंकि ये दोनों समान ए, मतलब सेम है। और angle C O D equal to A O B, मतलब ये शीर्षाभिमुख कोण आपस में क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि इस भुजा कोण भुजा सर्वांग समता नियम से आ, ये दोनों क्या हो जाएंगे, सर्वांगसम हो जाएंगे दोनों ट्रायंगल आपस में। तो यहाँ पे लिखेंगे कि ये दोनों ट्रायंगल आपस में क्या इक्वल है या फिर सर्वांगसम है, साइड एंगल साइड सर्वांगसमता नियम से, तो इसलिए ये सर्वांगसम हो गया। तो इसलिए एंगल डी सी ओ की बेसिकली बात करेंगे, डी सी ओ मतलब इस एंगल की, तो इक्वल होगा बी ए ओ के, मतलब इसके इक्वल होगा by C P C T. C P C T का पूरा नाम होता है corresponding parts of the conjugate triangle, okay, क्योंकि सर्वांगसम त्रिभुज के क्षेत्रफल आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं, तो इसलिए इनके एरिया भी दोनों आपस में क्या हो जाएगी, इक्वल हो जाएगी। तो ऐसे हम आप इसको प्रूव कर सकते हैं। ओके, then कह रहा है कि समीकरण सेकेंड के दोनों तरफ B O C add on करने पर, तो ये है इक्वेशन नंबर सेकेंड कि area of D O C equal to area of A O B, और दोनों तरफ B O C add on कर देते हैं तो आपके पास में मिलेगा, जब डी ओ सी में B O C add on करेंगे, डी ओ सी में B O C add on करेंगे तो आपके पास में मिल जाएगा बी सी डी, तो ये area of B C D equal to हो जाएगा ए बी सी, और ऐसे में आप इसको प्रूव कर सकते हैं। तो I think जरूर आपने समझ लिया होगा कि इस ऑप्शन का सॉल्यूशन कैसे किया गया है। Then चलिए आगे हम लोग प्रूव करते हैं। तो लिखेंगे कि यहाँ पे जो एंगल डी सी ओ है और बेसिकली डी सी ओ की बात हो रही है और बी ए ओ की बात हो रही है, तो ये दोनों क्या है, एकांतर कोण है। इमेजिन करो कि ये जो जेड होता है ना, तो ये जो एंगल होते हैं आपस में इक्वल होते हैं एकांतर कोण के द्वारा। और दिया हुआ कि C D parallel A B के और C D equal to A B दिया हुआ है, अतः ए बी सी डी एक क्या है, समांतर चतुर्भुज है। Because सम्मुख भुजाओं के एक युग्म बराबर और समानांतर हो तो वह समांतर चतुर्भुज होता है, इसलिए डी ए पैरेलल है सी बी के या फिर ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है, और ऐसे में आप इसको प्रूव कर सकते हैं। तो I think जरूर आपने समझ लिया हो कि इस कंप्लीट क्वेश्चन का सॉल्यूशन कैसे किया गया है। Then चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ओके, तो ए पुटअप होता है question number seven and question number seven is saying that, कह रहा है कि बिंदु डी और ई क्रमशः डी ए बी सी की भुजाओं ए बी और ए सी पर इस प्रकार से स्थित है कि area of D B C equal to E B C है। ये जो डी बी सी है एरिया ऑफ, इसको हम कंप्लीट मानते हैं वन, वो इक्वल हुआ area of E B C के, ई बी सी के मतलब इसके इक्वल है पूरे के। ओके, तो बेसिकली ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे दो ट्रायंगल आपको साफ साफ नज़र में आएगा। ओके, एक ट्रायंगल तो इस वाले की बात हो रही है और दूसरा ट्रायंगल इस वाले की बात हो रही है। ओके, तो दोनों ट्रायंगल को आप अच्छी तरीके से देख लेंगे, समझ लेंगे। तो हमको दिया है सबसे पहले कि बिंदु डी और ई क्रमशः डी ए बी सी, ये जो बिंदु डी और ई है इसके मध्य बिंदु है, इसी पर स्थित मध्य बिंदु है कि area of triangle D B C equal to area of triangle E B C के, ये तो गिवन है, दिया हुआ है। एंड हमको प्रूव करना है कि D E parallel B C है, ये जो डी ई है वो पैरेलल है किसके, बी सी के। तो प्रमाण लिखेंगे ट्रायंगल और डी बी सी और ई बी सी एक ही आधार मतलब बी सी और क्षेत्रफल में बराबर है, क्योंकि area of D B C equal to E B C ये तो क्वेश्चन में दिया हुआ है। Then अतः प्रमेय 9.3 क्या कहता है, 9.3 तो यही कहता है ना, तो वैसे में हम कह सकते हैं कि डी ई पैरेलल होगा बी सी के और ऐसे में ए प्रूव्ड हो जाएगा। तो I think जरूर आपने समझ लिया कि क्वेश्चन नंबर सेवन का solution कैसे किया गया है। Then video से रिलेटेड कोई भी जानकारी छूट जाती है ना तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर आप मेंशन कर देना। Then चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ओके, तो ये पुटअप होता है question number eight and question number eight is saying that, कह रहा कि एक्स वाई त्रिभुज ए बी सी की भुजा बी सी के समांतर एक रेखा है। ओके, मतलब ये जो एक्स वाई है वो, वो पैरेलल है किसके, बी सी के। कह रहा कि यदि बी ई पैरेलल है ए सी के, बी ई पैरेलल है ए सी के, ये जो बी ई है वो पैरेलल है किसके, ए सी के, और कह रहा है कि ए बी रेखा एक्स वाई से क्रमशः ई और एफ पर मिलती है, ई और एफ पे मिलती है जो ए सी है। तो हमको दर्शाना है कि area of A B E, A B और ई, मतलब बेसिकली इसकी बात हो रही है, वो इक्वल है area of A C F के, ए सी एफ मतलब इसके इक्वल है, इस चीज़ को दर्शाना है। तो इस चीज़ को कैसे प्रूव करेंगे, तो सबसे पहले आप लिखेंगे लैंग्वेज के दिया हुआ है कि एक्स वाई त्रिभुज ए बी सी भुजा बी सी के समानांतर एक रेखा है, यदि B E parallel A C और C F parallel A B है, एक्स वाई से क्रमशः ई और एफ पर मिलती हैं, ये तो दिया हुआ है। Then हमको प्रूव करना है कि area of A B E, A B E मतलब बेसिकली वन की बात हो रही है और टू के इक्वल है। तो सबसे पहले रचना करेंगे, ई तथा एफ को ए से हम मिला देते हैं, ई तथा एफ को हमने ए से मिला दिया। Then प्रमाण लिखेंगे कि बी सी पैरेलल है एक्स वाई के और बी ई पैरेलल ए सी के, तो दिया है, इसलिए बी सी वाई ई एक समांतर चतुर्भुज है। इसी प्रकार B C parallel X Y और सी ई पैरेलल ए बी, ये तो दिया है। अतः बी सी एफ एक्स भी एक क्या है, समांतर चतुर्भुज है, मीन्स पैरेललोग्राम है। कह रहा कि अब समांतर चतुर्भुज बी सी वाई ई तथा बी सी एफ एक्स एक ही आधार बी सी और B C parallel X Y के मध्य स्थित है, तो इसलिए प्रमेय 9.1 के द्वारा हम कह सकते हैं कि ये दोनों चतुर्भुज जो हैं वो आपस में क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। B C Y E, B C वाई और ई, और यहाँ पे देखेंगे एक और है B C F X, B C F X, ये दोनों जो चतुर्भुज हैं ये आपस में क्या है, पैरेलल है, मतलब इक्वल है क्षेत्रफल में। इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर वन, क्योंकि एक ही आधार और एक ही समांतर रेखाओं के मध्य स्थित समांतर चतुर्भुज क्षेत्रफल में बराबर होते हैं। Then triangle A B E और पैरेललोग्राम बी सी वाई ई एक ही आधार मतलब बी ई और B E parallel A C के मध्य स्थित है, तो इसलिए हम कह सकते हैं कि area of A B E, ये जो ए बी ई होगा वो होगा half area of B C Y E. तो इसको हमने मान लिया equation number two. Okay, then चलिए आगे इसी प्रकार हम लिखेंगे कि ट्रायंगल ए सी एफ और पैरेललोग्राम मतलब समांतर चतुर्भुज B C F X, A B C F X एक ही आधार सी एफ और C F parallel A B के मध्य स्थित है, इसलिए area of A C F equal to हो जाएगा half area B C F X, क्योंकि जो दो यदि इमेजिन करो कि ये प्रमेय हम बहुत पहले पढ़ चुके हैं 9.1 में कि यदि एक समांतर चतुर्भुज एक त्रिभुज दोनों का बेस सेम है और दो समांतर रेखाओं के बीच में स्थित है, तो जो त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है वो समांतर चतुर्भुज क्षेत्रफल का क्या होता है, आधा होता है। तो वही फंडामेंटल्स यहाँ पे लगाया गया है। तो ऐसे में कह सकते हैं अथवा area of A C F equal to हो जाएगा half area of B C Y E from equation first, और इसको मान लेते हैं equation number third. Then from equation second and third से हम कह सकते हैं कि area of A B E equal to हो जाएगा ए सी एफ, और ऐसे में आप इसको प्रूव कर सकते हैं। तो I think ज़रूर आपने समझ लिया कि इस क्वेश्चन का solution कैसे किया गया है। Then चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो फ्रेंड्स, अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन का स्टडी करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन नंबर नाइन को पढ़ लेते हैं, then इसका स्टडी करेंगे। इसमें कह रहा है कि समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी की एक भुजा ए बी को एक बिंदु पी तक बढ़ाया गया है। कह रहा है कि ए से होकर सी बी के समानांतर खींची गई रेखा बढ़ाई गई सी बी को क्यू पर मिलती है। देखेंगे ए पॉइंट क्यू पर मिल रही है यहाँ पे। फिर कह रहा फिर समांतर चतुर्भुज पी बी क्यू आर को पूरा किया गया है। कह रहा कि दर्शाइए कि area of A B C D equal to है पी बी क्यू आर, मतलब ये बेसिकली प्रूव करना। ओके, तो देखिए यहाँ पे संकेत भी दे दिया है। कह रहा है कि ए सी और पी क्यू को मिलाइए। कह रहा है कि अब area of A C Q और area of A P Q की तुलना कीजिए, दोनों की कंपेरिजन करना आपस में। ओके, तो फर्स्ट ऑफ ऑल डायग्राम को आप देख देंगे देख लेंगे यहाँ पे अच्छी तरीके से। सबसे पहले ए बी सी डी एक कोई पैरेललोग्राम है, समांतर चतुर्भुज है। ओके, तो यहाँ पे दिया हुआ कि ए बी सी डी तथा पी बी क्यू आर, ये है पी बी क्यू आर और basically A B C D A दोनों क्या है, समांतर चतुर्भुज है। जहाँ पे कह रहा है कि ए क्यू पैरेलल है सी पी के, ये जो ए क्यू है वो पैरेलल है सी पी के, आप देख सकते हैं ये है ए क्यू पैरेलल है सी पी के, मतलब ए और ए पैरेलल है आपस में, इक्वल तो नहीं है, पैरेलल है। और हमको प्रूव करना है कि area of A B C D equal to area P B Q R. तो आइए इसका solution करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल प्रमाण लिखेंगे एक, इसके मतलब होता है समांतर चतुर्भुज, मतलब ऐसे डबल पाई और जी एम होता है तो इसका मतलब होता है समांतर चतुर्भुज, जिसको कहते हैं पैरेललोग्राम।
तो कह रहा है कि ए बी सी डी का ए सी एक विकर्ण है, ये जो ए सी है वो इसका क्या एक विकर्ण है, मीन्स डायगोनल है। अतः एरिया ऑफ ए बी सी मतलब त्रिभुज ए बी सी यदि हम निकालते हैं तो हो जाएगा half area of A B C D. क्यों? क्योंकि हमने इस चीज़ को 9.1 में बेसिकली पढ़ चुका है कि यदि आ, दो समानांतर रेखाओं के बीच में एक त्रिभुज और एक समांतर चतुर्भुज है जिनमें दोनों का बेस सेम है तो जो त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है वो समांतर चतुर्भुज क्षेत्रफल का क्या होता है, आधा होता है। तो ऐसे लिखेंगे, ऐसे ही समांतर चतुर्भुज पी बी क्यू आर का पी क्यू भी एक विकर्ण है, तो इसलिए area P B Q equal to half area P B Q R हो जाएगा। बेसिकली इसको मान लेंगे इक्वेशन नंबर टू और इसको हमने मान लिया इक्वेशन नंबर वन। ओके, देन यहाँ पे लिखेंगे कि त्रिभुज ए सी क्यू तथा ए पी क्यू एक ही आधार मतलब ए क्यू तथा C P parallel A Q के मध्य स्थित है, अतः area of A C Q equal to area of A P A P Q और इसको मान लेंगे equation number third. Okay, A C P A C Q देखेंगे ए सी और क्यू। ओके, ए इक्वल है किसके, ए पी क्यू के, ए ए पी क्यू मतलब ये दोनों ट्रायंगल आपस में क्या है, इक्वल है। तो ऐसे ही लिखेंगे क्योंकि एक ही आधार और एक ही समांतर रेखाओं के मध्य स्थित त्रिभुज के क्षेत्रफल आपस में बराबर होते हैं। देन हम कहेंगे कि समीकरण तीन में दोनों तरफ हम एरिया ऑफ ए बी क्यू घटा देते हैं, तो जैसे इसमें से ए बी क्यू हम घटाएंगे तो हमारे पास में मिलेगा area of A B C equal to area of P B Q. तो ऐसे में आप इसको प्रूव कर सकते हैं और बता सकते हैं, सेटिस्फाई कर सकते हैं। अथवा इसको हम लिखेंगे half area of A B C D equal to हो जाएगा half area of P B Q R. इसको लिखेंगे फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट तथा सेकंड से। Then half A B C D का आ, तो हाफ से हाफ क्या हो जाएगा, यहाँ से डिस्कनेक्ट हो जाएगा, तो ये हो जाएगा area of A B C D equal to area of P B Q R. और ऐसे में आप इसको प्रूव कर सकते हैं। तो आई थिंक जरूर आपने समझ लिया होगा कि क्वेश्चन नंबर नाइन का solution कैसे किया गया है। देन चलिए ऐसे ही बढ़ते आगे क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। ओके, तो ए पुटअप होता है question number ten and question number ten is saying that, कह रहा है कि एक समलंब ए बी सी डी जिसमें ए बी पैरेलल है डी सी के, ए जो ए बी है पैरेलल है किसके, डी सी के अथवा सी डी के। कह रहा है कि, कि विकर्ण ए सी और बी डी परस्पर बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं, पॉइंट ओ पे यहाँ पे मिल रहा है। कह रहा है कि दर्शाइए कि area of A O D equal to area of B O C है, ये हमको दर्शाना है। तो लिखेंगे सबसे पहले कि दिया है कि एक समलंब ए बी सी डी जिसमें ए बी पैरेलल डी सी है कि विकर्ण ए सी और बी डी परस्पर ओ पर प्रतिच्छेद कर रहे हैं, कट कर रहे हैं, और हमको प्रूव करना है कि area of A O D equal to area of B O C होगा। देन करा कि प्रमाण त्रिभुज ए सी डी तथा बी सी डी एक ही आधार मतलब डी सी और ए बी पैरेलल डी सी के मध्य स्थित है। तो देन यहाँ से सेम फार्मूला लगाएंगे कि area of A C D A C D equal to हो जाएगा area of B C D B C D. तो इसको हमने मान लिया इक्वेशन नंबर वन। देन आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे आप रीजन देंगे क्यों है ऐसा, तो क्योंकि एक ही आधार और एक ही समांतर रेखाओं के मध्य स्थित त्रिभुज क्षेत्रफल में बराबर होते हैं। तो दोनों तरफ एरिया ऑफ सी ओ डी घटा देते हैं, तो ये है सी ओ डी दोनों तरफ से घटा देते हैं तो आपके पास मिलेगा area of A O D equal to area of B O C, और ऐसे में आप इसको प्रूव कर सकते हैं। तो I think जरूर आपने समझ लिया कि क्वेश्चन नंबर टेन का solution कैसे किया गया। Then चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। ओके, तो ए पुटअप होता है question number eleven and question number eleven is saying that, कह रहा है कि A B C D E एक पंचभुज है, A B C D E एक क्या है, पंचभुज है, पेंटागन है। कह रहा है कि बी से होकर ए सी के समानांतर खींची गई रेखा बढ़ाई गई डी सी को एफ पर मिलती है, किस पे मिलती है, पॉइंट एफ पे मिलती है। Then हमको दो चीज़ इसमें प्रूव करना है। पहले में कह रहा है कि area of A C B equal to area of A C F, and second में प्रूव करना है कि area of A E D F equal to area of A B C D E, ये हमको प्रूव करना है। तो आइए एक करके हम solution करते हैं। तो सबसे पहले लिखेंगे कि दिया है कि A B C D E एक पंचभुज है, इस पेंटागन है। कह रहा है कि बी से होकर ए सी के समांतर खींची गई रेखा बढ़ाई गई डी सी को एफ पर मिलती है। कह रहा है कि हमको प्रूव करना है फर्स्ट में ए चीज़ और सेकंड में ए चीज़, तो प्रमाण लिखेंगे। तो I think पहले तो फर्स्ट वाले का ही solution करेंगे। तो लिखेंगे ट्रायंगल ए सी बी और ट्रायंगल ए सी एफ एक ही आधार ए सी तथा A C parallel B F के मध्य स्थित है। ये जो ए सी है, ओके, ए पैरेलल है किसके, बी एफ के, तो देखेंगे ए दोनों लाइन पैरेलल है के मध्य स्थित है, तो इसलिए क्षेत्रफल में आपस में क्षेत्रफल में बराबर होते हैं, तो इसलिए area of A C B, A C B वो इक्वल होगा ए सी एफ के, ए सी एफ के। Then इसको पहले का हमने प्रूव्ड कर दिया, इसको प्रूव्ड कर दिया। Then option number second की बात करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले तो रीजन लिखना जरूरी होता है, तो लिखेंगे एक ही आधार और एक ही समांतर रेखाओं के मध्य स्थित त्रिभुज क्षेत्रफल में बराबर होते हैं। अब दोनों तरफ से area of A C D E add on कर देते हैं। तो जैसे इसमें ए सी बी में A C D E add on करेंगे और इसमें भी A C D E add on करेंगे तो आपके पास मिलेगा area of A B C D E equal to area of A E D F. या फिर हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि area of A E D F मतलब इसको इधर लिख सकते हैं equal to area of A B C D E. तो ऐसे में आप इसको प्रूव कर सकते हैं। तो I think जरूर आपने समझ लिया हो कि क्वेश्चन नंबर इलेवन का solution कैसे किया गया है। Then चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। ओके, तो ए पुटअप होता है question number twelve and question number twelve is saying that, कह रहा कि गांव के एक निवासी इतवारी के पास एक चतुर्भुजाकार भूखंड था और उस गांव की ग्राम पंचायत ने उसके भूखंड के एक कोने से उसका कुछ भाग लेने का निर्णय किया ताकि वहां एक स्वास्थ्य केंद्र का निर्माण कराया जा सके। इतवारी इस प्रस्ताव को इस प्रतिबंधन के साथ स्वीकार कर लेता है कि इसे इस भाग के बदले उसे उसी भूखंड के संलग्न एक भाग ऐसा दिया जाए कि उसका भूखंड त्रिभुजाकार हो जाए। करके स्पष्ट कीजिए कि इस प्रस्ताव को किस प्रकार कर, कार्यान्वित किया जा सकता है। ये तो एक प्रस्ताव है ना, तो इसको कैसे कार्यान्वित किया जा सकता है यही चीज़ आपसे पूछ रहा है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इस डायग्राम को आप समझ लिए। यहाँ पर देखेंगे ग्रीन पार्ट है ग्रीन मतलब क्या होता है, जो भी, भी भूमि वहाँ पे होगी, जो भी ज़मीनें होंगी। तो सबसे पहले लिखेंगे दिया है कि ए बी सी डी एक चतुर्भुज है, ये जो ए बी सी डी एक चतुर्भुज है और कह रहा है कि बी बी ई सी स्वास्थ्य केंद्र के लिए भूखंड है। ये जो बी ई सी है ये स्वास्थ्य केंद्र के लिए क्या है, भूखंड है। तो हमको प्रूव करना है कि area of A B C D equal to P C D. तो ए बी सी डी मतलब चतुर्भुज और ए पी सी डी तो ये है पी सी और डी, मतलब ये बड़ा वाला ट्रेंगल, ये दोनों आपस के, के क्षेत्रफल में बराबर होंगे। ये चीज़ हमको प्रूव करना है। तो आइए इसका solution करते हैं। तो सबसे पहले रचना करेंगे, कह रहा कि ए को सी से मिला दिया, ए को सी से हमने मिला दिया। कह रहा कि ए बी के बढ़ते हुए भाग को पी से बिंदु ए सी पैरेलल पी बी खींचा। तो ये जो ए सी पैरेलल है हमने क्या खींचा, पी बी खींचा, ए वाला लाइन। देन प्रमाण लिखेंगे ट्रायंगल ए सी पी तथा ट्रायंगल ए सी बी एक ही आधार मतलब ए सी और ए सी पैरेलल पी बी के मध्य स्थित है, अतः area of A C P equal to area of A C B, इसको हमने मान लिया क्वेश्चन नंबर वन। देन यहाँ पे रीजन देंगे क्यों, तो लिखेंगे एक ही आधार और एक ही समांतर रेखाओं के मध्य स्थित त्रिभुज क्षेत्रफल हमें बराबर होते हैं। देन ऐसे में दोनों तरफ क्या करते हैं, area of A C E दोनों तरफ से क्या करते हैं, घटा देते हैं। ए सी ई मतलब ए वाला दोनों तरफ से हम क्या करते हैं, घटा देते हैं। तो आपके पास मिलेगा area of A E P equal to area of B E C and इसको हमने मान लिया क्वेश्चन नंबर टू। देन कह रहा है कि अतः एरिया ऑफ बी ई सी स्वास्थ्य केंद्र है और एरिया ऑफ ए ई पी के बदले मिला भूखंड है। अब समीकरण टू में दोनों तरफ area of A E C D add on कर देते हैं, A E C D add on कर देते हैं। तो जैसे ही ऐड ऑन करेंगे तब पास मिलेगा area of A B C D, A B C D equal to area of P C D, मतलब ये पूरा बड़ा वाला मिल जाएगा। ओके, तो ऐसे में आप इसको प्रूव कर सकते हैं। तो आई थिंक ज़रूर आपने समझ लिया कि क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का solution कैसे किया गया। देन चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। ओके, तो ए पुटअप होता है question number thirteen and question number thirteen is saying that, कह रहा कि ए बी सी डी एक समलंब है जिसमें ए बी पैरेलल है डी सी है और कह रहा कि ए सी के समानांतर एक रेखा ए बी को एक्स पर और बी सी को वाई पर प्रतिच्छेद करती है। तो सिद्ध कीजिए कि area of A D X equal to area of A C Y. और इस क्वेश्चन को मैं आपको एस डब्ल्यू में देता हूँ क्योंकि बेसिकली इस टाइप से बहुत सारे क्वेश्चन हमने पढ़ चुका है और मे बी हमारे पास में टाइम भी बहुत कम है, अभी हमें बच्चों को ट्यूशन देना है ना, तो इसलिए कुछ क्वेश्चन मैं आपको एस डब्ल्यू में दे देता हूँ और कुछ जल्दी जल्दी बताने की कोशिश करता हूँ क्योंकि इस वीडियो को मैं सेकेंड टाइम शूट कर रहा हूँ ना, एक कंप्लीट ही नहीं हो पा रहा, तो देखता हूँ आज इसको फिनिश ही कर देना। ओके, तो ये रहा पहला screenshot, then a second screenshot, तो दोनों को आप अच्छी तरीके से लेकर के इसको नोट डाउन कर लेंगे।
देन ऐसे ही देखेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 14 है, मतलब 14 है, जिसमें कह रहा है कि दी गई आकृति में ए पी पैरेलल पी बी है, बी क्यू है और B Q parallel C R है, मतलब ये तीनों लाइन आपस में क्या है, पैरेलल और समानांतर हैं। तो सिद्ध कीजिए कि area of A Q C equal to area of P B R. और इस क्वेश्चन को भी मैं आपको एस डब्ल्यू में देता हूँ और इसका मैं सॉल्यूशन भी आपको प्रोवाइड करा देता हूँ ताकि कोई दिक्कत ना हो। यदि आप कर सकते हैं तो इसको कर लेना, वरना आप यहाँ से इसको देख करके भी नोट डाउन कर सकते हैं। तो ये पहला स्क्रीनशॉट, देन आगे बढ़ेंगे तो ये सेकेंड स्क्रीनशॉट। ओके, तो आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा अथवा वीडियो को पॉज करके नोट डाउन कर लिया होगा। देन चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ, और इसके बाद आई थिंक एक क्वेश्चन और है। तो क्वेश्चन को फर्स्ट ऑफ ऑल पढ़ते हैं। कह रहा कि चतुर्भुज ए बी सी डी के विकर्ण ए सी और बी डी परस्पर बिंदु ओ पर इस प्रकार से प्रतिच्छेद करते हैं कि area of A O D equal to area of B O C है, A O D equal to B O C है। कह रहा कि सिद्ध कीजिए कि ए बी सी डी एक समलंब है। ओके, तो इस क्वेश्चन को भी मैं आपको एस डब्ल्यू में देता हूँ, आप इसको नोट डाउन कर लेना, अच्छी तरीके से समझ लेना। ये रहा इसका पहला स्क्रीनशॉट। ओके, और आई थिंक इतने में ही ये पूरा फिनिश हो गया, मतलब ख़त्म हो गया। तो आप अच्छी तरीके से इसको कर लेना। ओके, तो देन आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ, जो कि लास्ट क्वेश्चन पुटअप होता है इस चैप्टर का। And question is saying that, कह रहा कि दी गई आकृति में area of D R C equal to area of D P C है और area of B D P equal to area of A R C है। तो दर्शाइए कि दोनों चतुर्भुज मतलब ए बी सी डी और डी सी पी आर एक समलंब है। ओके, तो इस क्वेश्चन को भी मैं आपको इस डब्ल्यू में देता हूँ, फटाफट से इसको समाप्त करते हैं। ओके, तो ये रहा पहला स्क्रीनशॉट, आप इसका सॉल्यूशन ले सकते हैं। देन आगे बढ़ेंगे तो ये रहा इसका सेकंड स्क्रीनशॉट, और ऐसे में ही ये कंप्लीट हो जाता है। तो फ्रेंड्स मैंने आ, दो दिन मिला करके इस वीडियो को फिनिश किया, कंप्लीट किया है। मतलब क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 16 तक का जो भी सॉल्यूशन था मैंने आपको प्रोवाइड करा दिया है। यदि इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी जानकारी छूट जाती है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलते हैं। Thanks for watching, bye.